हेलो दोस्तों, मैं हूं तुम्हारा मेंटर फ्रेंड ManishPurohit और आज के इस वीडियो में दो बड़ी ही खास बातें, साथ ही इस वीडियो के बीच में मैं तुमसे एक सवाल भी पूछने वाला हूं जिसका जवाब तुम कमेंट सेक्शन में दोगे, और वीडियो के एंड में एक अनाउंसमेंट भी है जो कि काफ़ी तुम्हारे फेवर का है, इसलिए तुमको वीडियो पूरा देखना है। सबसे पहली बात तो यह दोस्तों कि Chandrayaan 2 फिर से सुर्खियों में आ गया है, फिर से उसके बारे में बातें हुई हैं। क्यों? क्योंकि रिसेंटली एक मनूवर किया गया था चंद्रयान ऑर्बिटर जो है उसका Chandrayaan 2 का, उस पर, जिससे कि उसका कोलिजन बचाया जा सके। तो उसके बारे में बात करेंगे अपन इस वीडियो में, और अपन बात करेंगे इस वीडियो में कि कैसे रशिया का एंटी सैटेलाइट वेपन जो है उसने एक बार के लिए ग्रेविटी मूवी वाला डर असली कर दिया था। दोस्तों 15 नवंबर को अर्ली मॉर्निंग में एक वार्निंग दी जाती है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे। वहां के astronauts को बोला जाता है कि भाई आप अपने अपने ड्रैगन कैप्सूल वाले ड्रैगन कैप्सूल में चले जाएं, सोयूज वाले सोयूज में जाके शेल्टर ले लें, क्योंकि अभी-अभी रशिया ने एंटी सैटेलाइट वेपन से अपनी एक सैटेलाइट को उड़ा दिया है और वो जो सैटेलाइट है उस सैटेलाइट ने जो डेब्री क्रिएट करी है हजारों पीसेस में, वो कभी भी कैसे भी हो सकता है, चांसेस हैं कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की साइड आ जाए। अगर अपन 2013 की जो मूवी है ग्रेविटी, अगर उसकी बात करें तो उस मूवी में भी कुछ ऐसी कहानी होती है जहां पे सब कुछ नॉर्मल चल रहा होता है, फिर अचानक एक ह्यूस्टन से एक वार्निंग सिग्नल आता है, एक मैसेज आता है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जो प्रोजेक्ट के ऊपर astronauts काम कर रहे हैं उनको, कि अभी अभी पता चला है कि spacedebris जो है उसने एक चेन रिएक्शन चालू कर दिया है और उसके चलते अब वो जो spacedebris है बुलेट से भी तेज बड़े-बड़े पीसेस में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की साइड आ रही है, तो आप सब शेल्टर ले लो। और फिर कहानी शुरू होती है। लेकिन we were lucky this time. क्यों? क्योंकि ऐसा कुछ नहीं हुआ। माना कि जो astronauts और cosmonauts थे उनने शेल्टर लिया और 2 घंटे तक वो अपने कैप्सूल्स में बैठे रहे और 90 मिनट बाद फिर से उनको ये सब वापस करना पड़ा, लेकिन कुछ भी हानि नहीं हुई। अब बात ये आती है कि ये जो एंटी सैटेलाइट वेपन है इसको मारकर जो सैटेलाइट को उड़ाया जाता है, आप ऐसा करते क्यों हैं? और जब आपको पता है कि spacedebris आएगी तो आप कोई और इसका उपचार क्यों नहीं करते? और सबसे बड़ी बात यह है कि ये प्रचलन चल क्यों रहा है? तो दोस्तों ऐसा है कि रशिया जो है वो पहला देश नहीं है जिसने ये करा है। ये सबसे पहले चाइना ने किया और फिर चाइना को फॉलो करते हुए अमेरिका ने किया था। चाइना ने भी ऐसे हजारों छोटे-छोटे पीसेस spacedebris के क्रिएट कर दिए थे। अमेरिका ने थोड़ा ध्यान रखा, हजारों तो नहीं लेकिन हाँ तकरीबन 400 ट्रैक जो हो रहे हैं, तो 400 ऐसे पीसेस थे जो spacedebris के स्पेस में उनने भी क्रिएट कर दिए थे जब उनने अपना एंटी सैटेलाइट वेपन मारा था अपनी स्पेसक्राफ्ट के ऊपर। इन दोनों देशों के बाद जो तीसरा देश है जिसके पास एक काबिलियत है वो है इंडिया। इंडिया ने भी ऐसा किया था, लेकिन बड़ी जिम्मेदारी के साथ, क्योंकि उनको टेक्नोलॉजी तो डेमोन्स्ट्रेट करनी थी, लेकिन ऐसा नहीं चाहते थे कि उसके चलते कोई बड़ा चेन रिएक्शन चालू हो जाए और spacedebris का जो ऑलरेडी एक बड़ा टेंशन है उस टेंशन को और ज्यादा बढ़ा दिया जाए। तो बड़ी जिम्मेदारी के साथ जब इसरो ने या फिर इंडिया ने, यानी हमने जब एंटी सैटेलाइट वेपन लॉन्च किया और अपने स्पेसक्राफ्ट को जब हमने एंटी सैटेलाइट वेपन से उड़ाया, तो हमने सिर्फ 4 पीसेस spacedebris के ऐसे हैं जो स्पेस में हमने छोड़े, बाकी सारे इतना स्ट्रेटेजिकली इतना इंटेलिजेंटली वो सारा प्रोसेस हुआ था कि बाकी जितनी भी डेब्री क्रिएट हुई सारी की सारी अपने अर्थ के एटमॉस्फेयर में आके जलकर खत्म हो गई। अब जो चौथा देश है वो है रशिया। रशिया ने रिसेंटली किया है, लेकिन ऐसा नहीं कि रशिया ने बाद में चालू किया। रशिया 1960 से इस टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रहा था। उनने तो लिटरली एक ऐसा सिस्टम बनाया था जो स्पेस में जाएगा, जिस सैटेलाइट को उड़ाना उस सैटेलाइट को अपने से कांटेक्ट में लाएगा, उसे कनेक्ट करेगा और सैटेलाइट को खत्म कर देगा। 1960 से तो 2014 से वो सैटेलाइट जो एंटी सैटेलाइट वेपन उस पर काम कर रहे थे, फाइनली उनको सक्सेस अभी हासिल हुई। अभी ये सारी चीजें, इसमें जो एक मेन चीज समझनी हो ये है कि जो spacedebris क्रिएट होती है, आप इस पे एनर्जी ट्रांसफर करते हैं ना, जब आप इसको एक्सप्लोड करते हैं उससे मोमेंटम चेंज होता है, तो कुछ जो spacedebris के पीसेस हैं वो अपर ऑर्बिट में चले जाते हैं। यानी अगर अभी बा-, बात करी जाए तो 300 माइल, धरती से 300 माइल ऊपर ये पर्टिकुलर सैटेलाइट थी जिसको उड़ाया गया, यानी कुछ spacedebris 300 माइल से आगे वाली ऑर्बिट में चली गई होगी, कुछ spacedebris 300 माइल के नीचे वाली ऑर्बिट में चली गई। अब प्रॉब्लम ये है, इनको जो ल-, लो अर्थ ऑर्बिट होती है, लियो ऑर्बिट कहते हैं जिनको, ये बहुत ज्यादा ओवर पॉपुलेटेड हैं और आगे आने वाले टाइम में तकरीबन 94,000 और ऐसे मिशन है जो इन पर्टिकुलर ऑर्बिट्स के अंदर सैटेलाइट को भेजने वाले हैं। सबसे बड़ा कंपोनेंट उसमें जो रहेगा वो स्टार लिंक वाला है, यानी जो अपने इलोन मस्क साहब का एक बहुत ही बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है। तो अगर मैं एक बेसिक सी एनालॉजी या बेसिक से कनेक्शन बिठाना चाहूं तो वो ये है कि 300 माइल के ऑर्बिट पे अगर मैंने एक सैटेलाइट को उड़ाया और उसके कुछ पीसेस ऊपर चले गए, कुछ पीसेस नीचे आ गए, ऊपर चले गए यानी हायर ऑर्बिट में चले गए, और 330 या 340 माइल का जो ऑर्बिट है वहां पे खूब सारी सैटेलाइट्स मैंने अपने इलोन मस्क साहब ने जो वहां पे लगा रखी है अपनी स्टारलिंक प्रोजेक्ट में, अगर वहां पे ये जो डेब्री है किसी एक सैटेलाइट को फेल कर देती है, खत्म कर देती है, और अगर एक चेन रिएक्शन चालू हो गया, क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा सैटेलाइट्स हैं, ओवर पॉपुलेटेड है, तो अगर वो चेन रिएक्शन चालू होता है तो that will result in complete complete destruction, यानी पूरा लियो ऑर्बिट जो है, फिर चाहे वो 300 माइल हो या 350 माइल हो या 250 माइल हो, कुछ भी हो, नथिंग will be left, सब खत्म हो जाएगा। और इस पूरी चीज के लिए एक स्पेसिफिक नाम भी है, एक सिंड्रोम होता है। अब वो तुम्हें कमेंट सेक्शन में बताना है कि उस सिंड्रोम का क्या नाम है, क्या कहते हैं सिचुएशन को जब एक spacedebris की सिचुएशन एक चेन रिएक्शन, एक अवलांच ले आती है और फिर सब कुछ तबाह हो जाता है। अब बात यह दोस्तों, तुम बोलोगे कि लेकिन हुआ थोड़ी ना भाई, ऐसा है कि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो भी किसी एक पर्टिकुलर दिन नहीं होगी, वो भी एक लंबा प्रोसेस है। धीरे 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 हम अपने एनवायरनमेंट को खराब करते चले जाएंगे और एक दिन अचानक हम बोलेंगे अरे यार बहुत खराब हो गया। अचानक नहीं है दोस्तों, ग्रेजुअल प्रोसेस है। ऐसा थोड़ी ना कि अचानक एक दिन टेम्परेचर 50 डिग्री बढ़ जाएंगे, सी लेवल अचानक 100 फीट बढ़ जाएगा, नहीं। ग्लोबल वार्मिंग एक कंटिन्यूअस डिस्ट्रक्शन है जो हो रहा है एनवायरनमेंट का। वैसे ही अगर मैं spacedebris की बात करूं, over populise, over population of the orbits की बात करूं, इतने सारे मिशंस की बात करूं, मैं ये नहीं कह रहा कि इतने सारे स्पेसक्राफ्ट्स के ऊपर भेजना जो है वो गलत है, नहीं, वो टेक्नोलॉजी है और आप उसको मैनेज करेंगे, उसमें जो भी आपको हार्डशिप्स आएंगे you have to overcome on that. But spacedebris अगर आप क्रिएट कर रहे हैं तो वो आपको ही आगे जाके प्रॉब्लम देने वाली है। अब आते हैं अपन दूसरी बात पे, और जो दूसरी बात है वो है हमारे चंद्रयान की। चंद्रयान जो है, Chandrayaan 2 वाला मिशन जो है ना, ये शुरुआत से ही थोड़ा बेचारा परेशान मिशन रहा है। शुरुआत में लैंडर रोवर वाली प्रॉब्लम हुई और अभी हाल फिलहाल में जब कैलकुलेशंस करी गई तो ये पता चला कि अचानक से सिचुएशन ऐसी आ गई है कि हमारा जो चंद्रयान का ऑर्बिटर है वो जो NASA है उसके ऑर्बिटर से टकराने की सिचुएशन में आ गया। अब ये कैलकुलेशन जो करी जाती है ये हर देश अपने हिसाब से करता है। तो जब इसरो ने करी तो उनको पता चला कि तकरीबन बस 100 मीटर का गैप रहेगा, तो बहुत ही ज्यादा रिस्की अफेयर है। वहां पे एक कोलिजन को अवॉइड करने के लिए एक मनूवर किया गया और उस मनूवर से जो चंद्रयान का ऑर्बिटर है उस ऑर्बिटर की ऑर्बिट को थोड़ा सा, उसकी ट्रेजेक्टरी को थोड़ा सा चेंज कर दिया गया। अब तुम बोलोगे ठीक है ना, नॉर्मल बात है, हमने बचा तो लिया, खास बात क्या है? खास बात यह है दोस्तों, ये जो मनूवर होते हैं ना, इसमें फ्यूल यूज होता है। फ्यूल जो है ना वो सबसे ज्यादा क्रिटिकल रिसोर्स होता है।
एक स्पेसक्राफ्ट में अगर फ्यूल खत्म हो गया है तो वो बहुत ज्यादा लिमिट कर देता है उस पर्टिकुलर मिशन की लाइफ को। तो अब ये जो अनफोर्सीन सिचुएशन हुई जहां पे हमें अपने बहुत ही क्रिटिकल और वेरी इंपॉर्टेंट रिसोर्स फ्यूल को यूज करना पड़ा उस मनूवर के लिए, यानी हो सकता है कि अगर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऑर्बिटर अगले चार पांच साल और काम करता तो हो सकता है वो लाइफ थोड़ी कम हो जाए। क्यों? क्योंकि फ्यूल खत्म हो गया तो हमें इस मिशन को डीकमीशन करना पड़ेगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि जब आप किसी ट्रेजेक्टरी को डिफाइन करते हैं तो उसके पीछे कोई स्ट्रेटेजिक कारण होता है। क्यों? क्योंकि आप कोई पर्टिकुलर लोकेशन को ट्रैक करना चाह रहे हैं, बार-बार उसी को ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं। जैसा कि हुआ था कुछ साल पहले जब रशिया का स्पेसक्राफ्ट था जो अपने इंडिया के इसरो के कार्टोसैट स्पेसक्राफ्ट से टकराने की सिचुएशन में आ गया था। अब कार्टोसैट जो है उसका बहुत ही स्पेसिफिक रोल है, उसका एक बहुत ही स्पेसिफिक पर्पस है। तो अगर मैं ऐसे केस में मनूवर करता हूं और मुझे मेरे स्पेसक्राफ्ट की ट्रेजेक्टरी या ऑर्बिट को चेंज करना पड़ता है तो हो सकता है वो जो क्रिटिकल एनालिसिस मैं कर रहा हूं, जो मैं स्पेसक्राफ्ट को यूज कर रहा हूं रिमोट सेंसिंग के लिए, तो वहां पे जो पर्टिकुलर लोकेशन है उसके लिए मुझे रीअलाइन करने के लिए हो सकता है मुझे और फ्यूल बर्न करना पड़े, जिससे कि वापस मैं उस पर्टिकुलर लोकेशन को ट्रैक कर सकूं। यानी एक बार नहीं, दो या तीन बार मुझे फायरिंग करनी पड़ेगी थ्रस्टर्स की उस पर्टिकुलर रीअलाइनमेंट के लिए। उस केस में जो एक क्रिटिकल रिसोर्स है फ्यूल का वो बहुत ज्यादा यूज हो जाएगा, और अगर वो यूज हो गया तो उससे मेरे मिशन की लाइफ हो जाएगी बहुत कम। ये तो कुछ बातें हैं दोस्तों स्पेसक्राफ्ट के बारे में। स्पेसक्राफ्ट जब बनता है तो उसके अंदर बहुत सारी टेक्नोलॉजीज यूज होती हैं। थ्रस्टर्स का काम खाली ऑर्बिट को ऊपर नीचे करना या मनूवरिंग नहीं है, और भी कुछ काम होंगे थ्रस्टर्स के। थ्रस्टर्स कैसे काम करते हैं, कैसे स्पेसक्राफ्ट में लगाए जाते हैं, स्पेसक्राफ्ट पावर कैसे जनरेट करता है, जब स्पेसक्राफ्ट परछाई की साइड चला जाता है, चाहे वो चांद के पीछे चला जाए चाहे अर्थ के पीछे चला जाए, तो उसके अंदर कैसे कंट्रोल होता है, उसके अंदर टेम्परेचर कैसे कंट्रोल होते हैं, स्पेसक्राफ्ट जब स्पेस में है तो एक पर्टिकुलर लोकेशन को ट्रैक करने के लिए अपने आप को बैलेंस कैसे करता है। खूब सारे सवाल हैं दोस्तों, और इन सारे सवालों का जवाब लेके मैं आज रात को, यस आज है सैटरडे, और आज सैटरडे की रात को आठ बजे सेशन लेके आ रहा हूं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सेशन लाइव होगा, सबके लिए फ्री होगा। You have to use the code NIMBUS. Link पे क्लिक करेंगे, आठ बजे सेशन है, तुरंत एनरोल कर लो दोस्तों। मिलते हैं, मैं तुमको बताऊंगा how spacecrafts are made. So दोस्तों पहले तो बता दूं, दो जानकारी दी इस वीडियो में और एक सवाल पूछा है और एक अनाउंसमेंट है। जो जानकारी दी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो सवाल पूछा है उसका जवाब तुमको कमेंट सेक्शन में देना है, और जो अनाउंसमेंट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। पहुंच जाओ सब बच्चे आठ बजे। कैसे बनता है स्पेसक्राफ्ट, क्या अलग-अलग पार्ट होते हैं स्पेसक्राफ्ट में, किस तरीके से असेंबल किया जाता है, क्या छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखा जाता है, और मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा जब मैं इसरो में था, जब मैं स्पेसक्राफ्ट डिज़ाइन और टेक्नोलॉजी वाले पार्ट में इन्वॉल्व होता था। सारी चीज़ें शेयर करने वाला हूँ आज रात को 8 बजे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। You have to use the code NIMBUS to attend the session live and free. मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।
क्यों दोस्तों, मज़ा आया ना? एक्चुअली ये जो वीडियोस होते हैं ना, ये अपनी इंक्विजिटिवनेस को, अपनी ईगरनेस को, फिजिक्स को जानने की जो अपनी इच्छा है ना, उसको काफ़ी बढ़ा देते हैं। अगर उसी के साथ, उसी के साथ इन्हीं वीडियोस के साथ अगर वही मेंटर तुमको फिजिक्स पढ़ा भी दे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी मैं कहूँगा कि भाई मेरी तो पांचों उंगलियां क्या दसों उंगलियां मेरी घी में आ जाएंगी। सो दोस्तों, ऐसी एक अपॉर्चुनिटी मैं तुम सब बच्चों के लिए लाया हूँ। मैं अनअकैडमी एटम्स यूट्यूब चैनल पे फ्री में सबको लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूँ। रोज लाइव आता हूँ यूट्यूब चैनल अनअकैडमी एटम्स पे। मैं पढ़ा रहा हूँ जेई के लिए फिजिक्स, चाहे वो जेई मेन हो चाहे एडवांस हो। रेदर मैं बोलूँगा दोस्तों, इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे जो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I am there for you, I am teaching it completely and totally free for you guys. तुम सबके लिए मैं लाइव और फ्री पढ़ा रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम that दोस्तों, मैं अनअकैडमी ऐप पे भी स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ जो कि फ्री होती हैं और वो भी लाइव क्लासेस होती हैं। और वहाँ पे भी मैं सभी बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मेंटर कर रहा हूँ फिजिक्स के लिए। लेट्स अंडरस्टैंड फिजिक्स. फिजिक्स से अपन प्यार करना सीखें, फिजिक्स को अगर अपन समझें तो अपने कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो जाते हैं। और अगर एक बार कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो गए दोस्तों तो नंबर भी आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस भी होगा और मन से डर भी निकल जाएगा। अगर तुमको मेरे को सर्च करना है अनअकैडमी ऐप पे तो तुमको सर्च करना पड़ेगा ManishIsro, M A N I S H I S R O, ManishIsro. ये मेरा आईडी है दोस्तों, जिससे कि तुम मेरे को सर्च कर सकते हो, मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को रिव्यूज दे सकते हो और अपना प्यार दिखा सकते हो। अगर तुम किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो अनअकैडमी ऐप पे, या तुम फ्री क्लासेस को अनलॉक करना चाहते हो, तो फ्री क्लासेस को अनलॉक करने के लिए you can use the code NIMBUS. बिल्कुल अपना दिल वाला NIMBUS, प्यार वाला NIMBUS, N I M B U S. NIMBUS का कोड यूज करोगे दोस्तों तो जितना भी फ्री मटेरियल है सब अनलॉक हो जाएगा तुम्हारे लिए। और अगर तुम कोई सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोई लॉन्ग टर्म कोर्स की प्लानिंग करते हो अनअकैडमी ऐप पे, तो वहां पे भी N I M B U S तुमको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिलाएगा दिल से, प्यार से। तो दोस्तों फिर से बता दूं, मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit. Unacademy Atoms YouTube channel पे रोज आता हूं, लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं फील के साथ रॉक सॉलिड कॉन्सेप्ट्स बनाने के लिए। चाहे तुम कोई भी हो, NEET aspirant, JEE aspirant, K V P Y, N S E P, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फिजिक्स तुमको मैं पढ़ा दूंगा। अपार्ट फ्रॉम that Unacademy app पे भी आता हूं in special live classes. See ya there दोस्तों, लव you all, जय हिंद।